नमस्तेकार और आज हम कड़े हैं जर्मन हैच बैक के सामने जिसका नाम है मर्सेडेज बेंज एक लास 1995 में लॉण शुई थी और ये 3rd जुनरेशन आप देख रहे हैं पैट्रोल और डीजल में आती है शुरू होती है 32 लैक से और टॉप मडली कीमत है 37 लैक रुपीज क्योंकि 4th जनरेशन एक लास 2018 में लॉण्च चुकी है लेट सी वो इंडिया का बाती है 4th जनरेशन एक लास का सिडैन वर्जन भी लॉण्च किया जाएगा प्यार से बेबी बेंज भी कहा जाता है मर्सेडेज बेंज एक लास को मार्क फैदर्स्टन ने डिजाइन की है ये 3rd जनरेशन एक लास एक लास मर्सेडेज की सबसे पहली छोटी कार थी अपनी पुरानी जनरेशन के मुकाबले इस 3rd जनरेशन का डिजाइन टोटली चेंज था ये ज्यादा लंबी कर दी गई और एक प्रॉपर फैमली कार बनाई गई है जर्मनी, हंग्री, फिनलैंड और मेक्सिको में असेमली होती है एक लास की और ये हैं LED हाई परफॉर्मेंस हेड्लैंप्स यहाँ पर बेजिंग भी दी गई है हाई परफॉर्मेंस हेड्लैंप्स की और ये है डायमंड रेडियेटर ग्रिल A45 AMG भी आती थी बट वो इंडिया में लॉंच नहीं करी गई 1500cc, 1800cc डीजल एंजन 2000cc पैटोल एंजन और 6-speed manual transmission में भी आती थी एक लास बट वो models भी इंडिया नहीं लाए गए कभी ये green color आप देख रहे है red, white और silver color का भी option है ज्यादा sporty look के लिए decal kit का भी option है 4.3 meter length है, 1.4 meter height है और ये है 17-inch के 5-spoke light alloy wheels X-series में 16 और 18-inch के alloy wheels का भी option है आगे पीछे disc brake मिलते हैं और ये top model night edition की wedging Mercedes-Benz intelligent drive है जो handling और vehicle के आसपास की चीज़ों को monitor करेगा और किसी भी critical situation में driver को warn कर देगा blue efficiency है, कम pollution के लिए और ये LED tail lamps और ये A180 की bedging Mercedes-Benz का logo 4-matic 4-wheel drive है A-class dynamic select के अंदर 4 drive modes मिलेंगे comfort, sport, eco और individual Mercedes कहती है कि A-class को 25 cm से ज्यादा पानी में ना ले जाए safety के अंदर 6 airbags, attention assist, adaptive brake control, ABS, electronic stability program, acceleration skid control, ISO fix, child seat mounting और rear camera जैसे features मिलेंगे rear wiper भी मिलता है A-class में young crowd को target करने के लिए बनाई थी Mercedes-Benz ने A-class और यह sunroof A-class इसलिए नाम रखा गया क्योंकि यह entry level Mercedes है A से जैसे alphabet चालू होते हैं वैसे ही Mercedes में cars A-class से चालू होती है ORVM पे turn indicators है यहाँ पर भी night edition की बैजिंग है top model है night edition आईए पीछे का boot hold कर देखते है तो यहाँ आपको मिलती है 341 लिटर की boot space spare wheel उपर ही आएगा और यहाँ पर एक light दी गई है spare wheel और इसको side करके इसको उठाएंगे यहाँ पर नीचे toolkit आएगी close कर देते हैं boot आईए पीछे का passenger side door खोल कर देखते हैं तो यहाँ door पे leather finish है और नीचे bottle holder और काफी space दी गई है speakers भी है white stitching है और यह power window के controls है scuff plate नहीं मिलेगी और यह है artigo man made fabric upholstery में sports seat ISO fix child seat mounting तीन headrest मिलेंगे और यह armrest है और यह reading light है यहाँ पर यह sunroof seat के पीछे pockets नहीं दी गई है काफी sporty seats है यहाँ थोड़ी बहुत space दी गई है और यह 12V का charging port साथ में ashtray और ऐसे दिखता है front का dashboard शांदार three spoke steering wheel है leather wrapped designer AC events है आईए driver side door खोल कर देखते है यहाँ door पर काफी functions है नीचे light भी दी गई है speakers है bottle holder और काफी space है साथ में यह power window के controls है और यह तीन memory seat के functions है electrical seat के adjustments भी है यहाँ पर white stitching और यह है Mercedes Benz की scuff plate और यह हैं शांदार sports seat fabric और leather अपॉल्स्ट्री में और यह AC went car on कर लेते हैं और यह light के controls है यह electric parking brake यह pedals dashboard पे बीच में checkered look trim दिया गया है और armrest के अंदर काफी space है दो USB port दिये गए है और यह दो glass holders है यह infotainment का controller यहाँ पर भी थोड़ी भाव space दिये गई है और यह 12V का charging port साथ में ashtray और यह है automatic climate control AC और यहाँ पर खाफी functions है radio, media, navigation, telephone infotainment on करने का button और यह नीचे eco start stop button है dynamic select है तीन AC vents मिलेंगे यह checkered look में trim और यह है 8 इंच का audio 20 CD infotainment support करेगा Garmin, Map Pilot, Apple CarPlay, Android Auto और कई music options यह vehicle settings है a dynamic select, consumption, owner's manual, time telephone, media, radio, navigation, system settings radio telephone, vehicle, leverage rear view camera निशानदा dashboard के finish और glow box के अंदर गफी space है light भी मिलेगी और यह passenger side vanity mirror light नहीं है यहाँ पर भी reading lights दी गई है और यह है panoramic sliding sunroof और driver side भी vanity mirror मिलेगा बट light नहीं मिलेगी और यह है शानदार three spoke leather app steering wheel काफी controls है steering पे यह multi information display के controls है यह phone के controls है volume के controls है voice control है यह pedal shifters और यह है 7G tronic 7 speed dual clutch transmission और यह वाइपर के controls है और यह है शानदार sporty instrument cluster बीच में multi information display है जो दिखा रहा है temperature time gear shift indicator average instrument cluster में भी बीच में checkered trim दी गई है और यह sunroof पीछे की seats और यह एक फिर से clear look dashboard का सारे systems होन है काफी powerful phone है आई यह front का बोनेट खोलते है और देखते हैं 1600 cc petrol engine यह है inline 4 cylinder 1600 cc direct injection turbo charge petrol engine 122 horsepower है 200 nm torque है 0 से 100 की speed पगड़ेगी 8.6 seconds में और 202 km पर आर की top speed है 15 का average मिलेगा 50 liter के fuel tank से diesel में inline 4 cylinder 2200 cc OM 651 engine आएगा उसकी होगी 136 horsepower 300 nm torque 210 km पर आर की top speed और वो देगा 18 का average Mercedes-Benz oil यूज करती है यह class यह petrol engine M270 code name का है जो GLA, CLA और B class में भी यूज होता है 122 horsepower है और 200 nm torque है 202 km पर आर की top speed है Mercedes-Benz oil recommended तो कैसे लगी आपको Mercedes-Benz A class हमें कमेंट्स में बताईए अटा है यूज यूज च्यूच्क्या तो के ज्यूच्क्या आपको फश्क्या पर देखने चासे अटाने बताईए ऐसे लीड़्स में व skills